Mashle magic and muscle season two episode number three की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ हमारा लास्ट वाला एपिसोड खत्म हुआ था, जिसके बाद हम लोग को यहाँ पर एक बैक स्टोरी बताई जाती है और बताया जाता है कि आज से कुछ साल पहले मिडिल स्कूल डिवीजन में एक टूर्नामेंट रखा गया था और इस टूर्नामेंट का जो मेन लक्ष्य था तेरह से बीस साल के जो यंग टैलेंटेड मैजिक यूजर है उनको ढूंढना इसका पर्पस था। उनमें से जो एक मैजिक यूजर था वो बहुत ही ज्यादा ओवर पावर था बाकी कॉम्पिटिटर की तुलना में, इसकी डोमिनेंस की वजह से, और इस विनर को लेके सभी के मन में डाउट होने लगा। जिसके बाद एक इन्वेस्टिगेशन बैठाई गई और इस इन्वेस्टिगेशन में यह पता चला कि रूल्स का वॉयलेशन हुआ था। उसने अपने उम्र के बारे में झूठ बोला था। वो उस समय पर सिर्फ नौ साल का था और उसका नाम था मार्गरेट मैकारोन। जी हाँ, यही बंदा द फ्यूचर परफेक्ट और का डॉम। इसके बाद फिर से हम लोगों को यहाँ पर प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है। मार्गरेट कहता है कि मैंने सोचा नहीं था कि मैं मैश बर्नट को फेस करूंगा, साथ ही में हमारे स्कूल का जो एक डिवाइन विजनरी है उसको भी, लेकिन तुम एक पावरलेस विनर हो। और ऐसा कहते ही यहाँ पर जो अपना म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है उसको बजाने लगता है और मैं सिर्फ प्योर स्ट्रेंथ को ढूंढ रहा हूँ और मेरे को लगता है जो तुम्हारी पोजीशन है, मैं यहाँ पर काफी ज्यादा आश्चर्य हूँ कि हम दोनों में से कौन ताकतवर है। और ऐसा कहते ही उसके ऊपर एक अटैक कर देता है। और दूसरी तरफ हम लोग यहाँ पर मैश और उसके साथियों को देखते हैं जो कि अभी भी यहाँ पर मैश के फादर के घर पे होते हैं और वहाँ पर अपनी गेम खेल रहे होते हैं। और गेम में थोड़ी बहुत मौज मस्ती करने के बाद वो लोग आपस में बात करने लगते हैं। और इस तरफ रेन और यहाँ पर जो मार्गरेट होता है उनके बीच में फाइट स्टार्ट हो जाती है। वो रेन के ऊपर अपने साउंड से यहाँ पर अटैक करता है, जिसका साउंड सुनने के बाद रेन अपने मन में सोचते हुए कहता है कि इसकी जो चिल्लाने की आवाज़ है ये मेरा दिमाग खराब कर रही है। रेन भी उसके अटैक के जवाब में उसके ऊपर अटैक करने वाला होता है, लेकिन तभी मार्गरेट बोलता है कि अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं अटैक नहीं करता, क्योंकि हम दोनों का अटैक जब एक दूसरे से टकराएगा तो बहुत बड़ा धमाका होगा। रेन, क्या तुम ये बात जानते हो कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ? आर्ट, लव, स्पोर्ट, ड्रिंकिंग, इनमें से कोई भी ज़रूरी चीज़ नहीं है एक नॉर्मल लाइफ जीने के लिए, तो फिर मैं ये सब क्यों कर रहा हूँ? सिंपल, क्योंकि उदासी मौत है। हम उस भागदौड़ की खोज में अपना जीवन जीते हैं, लेकिन तुम बेमतलब में दूसरों के काम में टांग अड़ा रहे हो। तुमने मेरे को बोर कर दिया है और मैं ये इमेजिन भी नहीं करता हूँ कि तुम जैसे लोग, तो तुम अब ऐसा करो, साइड में हटो, मैं सिर्फ जाऊंगा और मैश बनने को देखूंगा। रेन उससे कहता है कि वो सिर्फ इस दुनिया का जो व्यू है उसको चेंज करना चाहता है, इस दुनिया का जो तरीका है देखने का बाकी लोगों को, उसको वो बदलना चाहता है। मार्गरेट भी यहाँ पर रेन को ही देखते हुए कहता है कि यार इसका मूड बदल रहा है क्या। दूसरी तरफ हम लोग नैरे को देखते हैं कि हेड मास्टर के पास जाता है और सारी सिचुएशन बताता है। नैरे हेड मास्टर को बताता है मार्गरेट मैकरोन और लॉर्ड रेन उन दोनों के बीच में फाइट हो रही है। हेड मास्टर कहता है अच्छा ये बात है, लेकिन रेन भी यहाँ पर मानेगा नहीं, लेकिन जहाँ तक मेरे को पता है हरदम दूसरों की केयर करता है। जिसके बाद हेड मास्टर नैरे से पूछते हैं कि नैरे क्या तुमको यहाँ पर मार्क्स के बारे में पता है, तुम क्या जानते हो मार्क्स के बारे में? नैरे उनको बताता है जहाँ तक मेरे को पता है लाइंस जैसे जैसे इंक्रीज होती हैं तो यूज़र की पावर जो होती है वो भी यहाँ पर बढ़ती जाती है। मास्टर बताते हैं कि एस्टन जो स्कूल है वो काफ़ी ज़्यादा पुराना है। हम लोगों के पास बहुत सारे डबल लाइनर हैं, लेकिन बहुत ही कम ऐसी संख्या है हम लोगों के पास जो कि ट्रिपल लाइनर्स हैं। और जिन लोगों के पास थ्री लाइंस होती है उनको गॉड चुनते हैं। और अब तक का तीन लाइन हासिल करने वाला सबसे कम उम्र का जो बच्चा है वो है रेन एम्स। इस तरफ हम लोग रेन को देखते हैं। मार्गरेट से कहता है और मैं ये मेक श्योर करूंगा कि वो जो बच्चा है वो जितना दूर हो सकता है उतना दूर चला जाए। तो रेन यहाँ पर मैश की बात कर रहा होता है। इस तरह मैश और मैश के दोस्तों देखते हैं जो कि आपसे बात कर रहे होते हैं। तभी मैश उन लोगों से बोलता है कि तुम लोग यहाँ पर वेट करो, मैं भी आता हूँ, और वो वहाँ से ऐसा करके बाहर चला जाता है। मैश के वहाँ से जाने के बाद यहाँ पर जो चारों दोस्त होते हैं वहाँ से बात करते हैं। डॉट कहता है वो कूल है लेकिन वो यहाँ पर अंदर भी तो खा सकता था ना। फिन कहता है तैयार यार वो बहुत ज़्यादा इनोसेंट है इन सब चीज़ों में। इस पे लेमन कहती है अगर मैं उसकी जगह होती तो मैं इस पूरी सोसाइटी को ही ब्लेम करती। और इस तरफ हम लोग मैश को देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा तेजी से बाहर भागते जाता है। एक जगह रुक कर कहता है कि चलो अब मैं यहाँ रुक जाता हूँ क्योंकि मेरे को यहाँ पर ढूंढ नहीं पाएगा। और क्रीम पफ निकालता है। तो एक्चुअल वो यहाँ पर इतनी दूर क्रीम पफ खाने के लिए आया होता है। और इस तरफ रेन मार्गरेट की ही फाइट चल रही होती है और मैश इन दोनों से थोड़ी सी दूर पर ही अपना क्रीम पफ खा रहा होता है। मार्गरेट जो होता है वो रेन से कहता है कि ट्रिपल लाइनर जो होते हैं जो टैलेंट होता है वो गॉड गिफ्टेड होता है, और मेरी उम्र में कोई यहाँ पर इस तरीके से इस लेवल पे पहुंच जाए मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगेगा। मैश भी यहाँ पर आ जाता है और छुपकर इन लोगों की बातें सुन रहा होता है। इन दोनों के बीच में आपस में थोड़ी और बातचीत होती है, जिसके बाद रेन कहता है कि जिस बच्चे को तुम ढूंढ रहे हो यानी कि मैश बर्नेट को, वो मैजिक का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। असल में जो मैजिक यूज़ नहीं कर पाते हैं उन लोगों से जेलस होते हैं जो कि मैजिक इस्तेमाल कर सकते हैं। वो इस बात में रिग्रेट करते हैं कि आखिरकार वो पैदा ही क्यों हुए और वो इस सोसाइटी से हेट करते हैं। लेकिन मैश बर्नेट ऐसा नहीं सोचता है, वो अलग है। मैश अपने ही फेट के अगेंस्ट फाइट करता है, वो अपने आप से ही लड़ता है। शायद तुम इसको समझ पाओगे। जिसके बाद मैगरेट को कहता है कि वाह कितनी अच्छी स्पीच दी तुमने, मैं इसकी परवाह नहीं करता हूँ। मार्केट के पीछे खड़े जो उसके साथी होते हैं, तो एक बंदा होता है अपने मन में सोचते हुए कहता है कि इनका जो कॉन्फिडेंट है ट्रिपल लाइनर को फेस करने का वो तो कुछ अनोखा ही है। अभी भी यहाँ पर जो मार्गरेट का हॉलिंग साउंड होता है ट्रेन के चारों तरफ लगा हुआ होता है। मार्गरेट अपने यहाँ पर जो हॉलिंग साउंड होता है उसको और भी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा देता है। ट्रेन से कहता है कि अब तुम यहाँ पर कास्ट कर सकते हो, चेक करो। जिसके बाद फिर से हम लोग यहाँ पर हेडमास्टर और नेरे का सीन देखते हैं। पर नेरे जो होता है वो हेडमास्टर से पूछता है कि आखिरकार एग्जैक्टली डबल लाइनर और ट्रिपल लाइनर में क्या अंतर होता है, क्योंकि हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से इन लोगों की जो क्लास होती है वो अलग-अलग होती है। हेडमास्टर उसको बताते हैं कि ट्रिपल लाइनर वो होते हैं उनको कि गॉड के द्वारा चुना जाता है, हालांकि यहाँ पर उनके पास डबल लाइनर से ज़्यादा पावर होती है, लेकिन ऐसी चीज़ है कि बहुत ज़्यादा कठिन है जो कि वो लोग कर सकते हैं, और वो ये है कि उनकी जो छड़ी होती है वैंड्स, उसको वो लोग अवेकन कर सकते हैं उसके ट्रू फॉर्म में। हेड मास्टर कहते हैं कि हाँ, ऐसा कहा जाता है मैजिक एक गिफ्ट है जो कि हम लोगों को गॉड से मिला है। और इस तरफ जो रेन होता है वो अपनी यहाँ पर वैंड निकाल लेता है और अपना मैजिक करना स्टार्ट करता है और मार्गरेट का जो मैजिक होता है उसको ब्रेक कर देता है। उसको देखकर तो मार्गरेट भी काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है। वो कहता है कि इसने मेरा जो हॉलिंग साउंड है उसको रिपेल कर दिया बिना उसको एक्टिवेट करे। इसकी जो मैजिक एनर्जी है कि इसने अभी प्रोड्यूस की है वो इससे ज़्यादा ताकतवर है। साथ में यहाँ पर जो हेडमास्टर होते हैं बता रहे होते हैं क्योंकि जो ट्रू फॉर्म है उसका मतलब ये है कि वो लोग समन कर सकते हैं गॉड ऑफ वार को, और वो अपनी वैंड के अंदर गॉड की जो स्ट्रेंथ है उसको बुला सकते हैं। जिसको देखकर यहाँ पर मार्गरेट जो होता है वो तो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है। वो कहता है कि इसकी जो जादू की छड़ी है ये यहाँ पर अपना फॉर्म चेंज कर चुकी है, ये है sword Kane the divine visionary of war. Rain भी उसको बड़े ही आराम से कहता है कि चेकमेट, और अपने जादू का इस्तेमाल करके उसके ऊपर एक बहुत बड़ा अटैक करता है। इसको देख के मार्गरेट की तो हालत खराब हो जाती है। वैसे मार्गरेट अपना मैजिक का इस्तेमाल करके रेन के इस अटैक से बचने की कोशिश करता है, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता। रेन का ये अटैक बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, उसकी हालत ख़राब कर देता है। उसके बाद पीछे से मैश आता है और रेन को thanks बोलता है और कहता है कि शायद मेरे को तुमको thanks बोलना चाहिए, जिस पे रेन तो कहता है किस बात के लिए, और मैं तो कुछ बनीज के साथ बस जंगल में खेल रहा था। वो कहता है कि अच्छा तो तुम बनीज के फैन हो। रेन मैश को कहता है कि सिलेक्शन एग्जाम आने वाला है और लोगों को मैं एनकरेजिंग करने में उतना अच्छा नहीं हूँ, और अपने चैलेंज से और दुनिया को दिखाओ तुम क्या कर सकते हो। दुनिया उस चीज़ को पसंद करेगी जो कि उन्होंने इससे पहले कभी नहीं देखा, तो तुमको जीतना ही होगा। मेरी इस बात को याद रखना। वैसे मैं कुछ बनीज को यहाँ पर देखभाल करने के लिए जा रहा हूँ, जिस पे मैश उसको कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम बनीज को पसंद करते हो। मार्गरेट बेचारा भी यहाँ पर खड़ा हो गया होता है, उसके साथ जो साथी होते हैं उन लोगों की तो हालत खराब हो गई होती है, लेकिन मार्गरेट यहाँ पर बच गया होता है। मार्गरेट कहता है कि मैं अगली बार उसके ऊपर अपने जो सेकंड स्पेल है उसका इस्तेमाल करूंगा, और मेरे को विश्वास है मैंने जो सबसे बेहतरीन है उसको बचा के रखा अंत के लिए। इसके बाद हम लोग यहाँ पर मैश और उसके फादर को देखते हैं जो कि आपसे कुछ बातें कर रहे होते हैं। मैश के फादर उसको बोलते हैं कि मैंने सुना कि उन लोगों ने पता लगा लिया है कि तुम मैजिक का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो और इस क्राइम के लिए तुमको पनिशमेंट दी जाएगी अगर तुम उनकी डिमांड को पूरा नहीं कर पाते हो तो। मैश के फादर अपने आप को ही कोसते हैं कि मैं तुमको एक बेहतरीन लाइफ नहीं दे पाया, मैं तुमको एक नॉर्मल लाइफ भी नहीं दे पाया, शायद ये सब कुछ मेरी गलती है। जिस पे मैश उसको कहता है कि नहीं मैं खुश हूँ, मेरे को यहाँ पर स्कूल एक्सपीरियंस करने को मिला, चाहे वो थोड़े समय के लिए मिला हो, मेरे को काफ़ी अच्छे बेहतरीन फ्रेंड्स मिले और मेरे को काफ़ी ज़्यादा क्रीम पफ खाने के लिए मिला, मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ पॉप। और अपने फादर को thanks बोलता है, जिसके बाद उसके फादर भी खुश हो जाते हैं और उसको बोलते हैं कि ठीक है जल्दी आना। इसके बाद हम लोगों को बताया जाता है कि डिवाइन विजनरी बनने के लिए यहाँ पर तीन स्टेज को पार करना पड़ता है। पहला स्टेज कॉइन को इकट्ठा करना, दूसरा स्टेज कैंडिडेट सिलेक्शन एग्जाम को पास करना और थर्ड Divine visionary elect final exam को भी पास करना। सेकंड स्टेज में जाने के लिए पहला स्टेज को पूरा करना ज़रूरी है, जिसमें आपको पाँच या उससे ज़्यादा गोल्ड कॉइन्स इकट्ठे करने होंगे। लेकिन जैसा कि इनोसेंट ज़ीरो ने प्रिजन को ब्रेक कर दिया और इसकी वजह से जल्द से जल्द एग्जाम करवाया जा रहा है और इसीलिए अगर सिर्फ आपके पास थ्री कॉइन्स भी हैं तो भी आप इस एग्जाम के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। और इसी के साथ हमारा ये वाला जो एपिसोड है यहाँ पर खत्म हो जाता है। अगली सीन में हम लोग देखेंगे कि इनका एग्जाम कैसे होता है, क्या होगा उस एग्जाम में। तो नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना। मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में।